Hello friends, स्वागत है आप सभी का रवि सर यूके वाले में। तो आज की वीडियो उत्तराखंड एसएससी 10+2 और ग्रेजुएट लेवल के लिए, जिसमें हम बात करेंगे समूह ग कनिष्ठ सहायक के एग्जाम और साथ में वीडियो वीपीडीओ जो भी आपके एग्जाम होने वाले हैं उन सभी की यहाँ पर तैयारी हम कर रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे विश्व के इतिहास की, वर्ल्ड हिस्ट्री का ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने यहाँ पर जो पहला टॉपिक है विश्व का इतिहास का, जो कि है पुनर्जागरण, यूरोप का पुनर्जागरण हमने पढ़ लिया है। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो आज हम बात करेंगे अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम की, देखेंगे कि अमेरिका में किस तरीके से स्वतंत्रता संग्राम की क्रांति हुई, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आपने कुछ और क्लासेस हैं जो कि देखनी है, जैसे कि Static Gk के क्वेश्चन की सीरीज चल रही है एक हज़ार प्लस, और उसके बाद भारत के इतिहास जिसमें हम इंडियन हिस्ट्री को टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। उत्तराखंड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ देखनी है जो कि एक हज़ार क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। और उसके बाद यहाँ पर आपको देखनी है उत्तराखंड का एक सिलेबस के अनुसार टॉपिक को हम कवर कर रहे हैं, जिसमें कि उत्तराखंड का भूगोल हो गया, अन्य चीज़ें हैं जो कि हमने इसमें कवर कर रखी हैं। ये सभी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप इनको देख लेना। उसके अलावा यहाँ पर आप टेलीग्राम से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर लेगा तो वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। कमेंट करके ये बताना ज़रूर कि वीडियो आपको कैसे लगी, क्या आपका जो ये वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक हैं वो आपको समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ से जो आपके क्वेश्चन हैं वहाँ से डायरेक्टली आपको पूछे जाएंगे। तो आजकल जो उत्तराखंड के एसएससी है वो वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन ज़्यादा पूछ रहा है, तो इस चीज़ इसके लिए आपको यहाँ पर तैयारी करनी पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हम मैप के थ्रू यहाँ पर देख लेते हैं कि अमेरिका कहाँ पर है और किस तरीके से यहाँ पर स्वतंत्रता संग्राम की कहानी हुई, ठीक है। तो हम यहाँ पर वर्ल्ड के मैप के हिसाब से हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर आपको इंडिया दिख रहा है, तो ये है अपना प्यारा भारत महान। तो ये है इंडिया की लोकेशन, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके नीचे से आप देखेंगे यहाँ पर लेफ्ट साइड में अरब सागर है ये, और इसके राइट साइड में है बंगाल की बंगाल की खाड़ी, ठीक है, बे ऑफ बंगाल। और इसके नीचे है हिंद महासागर। ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है पूरा समुद्र का, वो है हिंद महासागर। अब मैं आपको सीधे यहाँ पर ले चलता हूँ, जो कि आपको दिखाई देगा यूरोप, ठीक है। यूरोप में चलते हैं और यूरोप के कुछ हम देशों के नाम देख लेते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है स्पेन है, सबसे पहले यहाँ पर पुर्तगाल, स्पेन दिखाई दे रहा है आपको। और इसके ऊपर आप जाएंगे तो यहाँ पर फ्रांस आपको दिखाई दे रहा है। हम फ्रांस की क्रांति भी पढ़ेंगे आने वाले टाइम में। फिर यहाँ पर आपको जर्मनी दिखाई दे रहा है और यहाँ पर इटली दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ये है ऑस्ट्रिया यहाँ पर और ये पोलैंड है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये यूरोप महाद्वीप का यहाँ पर क्षेत्र है।
तो यहाँ से हमको क्या देखना है उसको मैं अभी बताता हूँ आपको। उसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा और देख लेते हैं, अमेरिका की तरफ चलते हैं। अमेरिका कहाँ पर है, तो इसको मैं थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ और इसके थोड़ा लेफ्ट साइड में अगर हम चलते हैं तो ये रहा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ठीक है। ये ये वाला पोर्शन जो है ये पूरा अमेरिका का है। और अब हम देखते हैं यहाँ पर से क्या इसकी कहानी है, क्या यहाँ से क्रांति किस तरीके से शुरुआत हुई। तो यहाँ पर आपको पता है कि जब जो पुर्तगाली है वास्को डी गामा, यहीं यहाँ पर का रहने वाला था, ये है पुर्तगाल। यहाँ से जब ये वास्को डी गामा भारत आया तो भारत कौन से रास्ते से आया होगा आपको पता यहाँ से चल गया होगा। जो ये नीचे आपको समुद्र का पूरा क्षेत्र दिखाई दे रहा है ये वाला, तो इस तरीके से ये नीचे से सी मैप के द्वारा यहाँ पर इंडिया में प्रवेश किया। उसके बाद इन लोगों ने ये सोचा कि क्यों ना हम और भी लोगों को यहाँ पर भारत पर भेजें, जैसे कि फिर उन्होंने क्या किया, यहाँ पर एक अन्य व्यक्ति था जो जिसका नाम है कोलंबस। कोलंबस को भी यहाँ पर भारत की खोज के लिए भेजा और यहाँ पर व्यापार करने के लिए कोलंबस जाना चाहता था भारत के लिए। तो उसने यहाँ पर क्या किया कि समुद्र के रास्ते से चलना शुरू किया। अब यहाँ से पुर्तगाल है यहाँ पर, और इस पुर्तगाल से इसने क्या किया, समुद्र की ओर चलना शुरू किया और भारत की तरफ जाना चाहा। लेकिन क्या हुआ, ये आना तो इसने नीचे को था, ठीक है, लेकिन ये चला कहाँ क्यों गया, यहाँ से लेफ्ट साइड को। अब लेफ्ट साइड को गया तो ये किस डायरेक्शन में है, वेस्ट साइड में है। अब यहाँ पर वेस्ट डायरेक्शन में क्या हुआ, चले गया और इसने यहाँ पर चले गए। देखो अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, जहाँ पर आपको ये डोमिनिक रिपब्लिक लिखा लिखा है, यहाँ पर ये चले गया। यहाँ पर इसने इसकी खोज की और इसको इसने बोला वेस्ट इंडीज, ठीक है। यहाँ पर इसने इसको क्या बोला, वेस्ट इंडीज, क्योंकि इंडिया को इसने इंडीज बोला और ये वेस्ट साइड में था तो इस वजह से इसने क्या कहा इसको वेस्ट इंडीज। यहीं पर लगा हुआ क्या है, अमेरिका, इसी के साथ लगा हुआ अमेरिका है। और इस तरीके से यहाँ पर जो कोलंबस है इसने क्या की, अमेरिका की खोज की, ठीक है। ये चीज़ें थी जो कि आपको ध्यान में रखनी है अमेरिका के इतिहास से। अब हम चलते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर क्रांति शुरू हुई। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि जो फ्रांस है ये भी इसने अमेरिका पर जाना शुरू किया। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे स्पेन हो गया, इंग्लैंड हो गया, ये सभी लोगों ने क्या किया, यहाँ पर अमेरिका पर जाना शुरू किया, वहाँ पर अपना राज करना शुरू किया, वहाँ पर से व्यापार की जो भी चीज़ें थी वो उनको लेन देन वहाँ से शुरू कर लिया। अब हम देखते हैं यहाँ पर अच्छे तरीके से, जो कि मैंने आपको नोट्स के माध्यम से बताया है। अब हम चलते हैं नोट्स पर। तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पर अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम को, जो कि आपको अब समझ में अच्छे तरीके से आएगा। तो अमेरिका की खोज यहाँ पर आप देखेंगे 12 अक्टूबर चौदह को एक स्पेन का नागरिक था जिसका नाम है क्रिस्टोफर कोलंबस। इस व्यक्ति ने क्या की, यहाँ पर अमेरिका की खोज की, ठीक है। अमेरिका में क्रांति से पहले क्या क्या चीज़ें हुआ करती थी ये चीज़ को हम देख लेते हैं, फिर देखेंगे हम क्रांति किस तरीके से शुरू हुई वहाँ पर। तो अमेरिका में यहाँ पर देखेंगे आप स्पेन, फ्रांस और इंग्लैंड। और इंग्लैंड के यहाँ पर तेरह उपनिवेशों का यहाँ पर स्थापत्य था। उपनिवेश का मतलब ये होता है जहाँ पर आपने अधिकार कर रखा हो। तो जैसे इंग्लैंड ने यहाँ पर अधिकार किया हुआ था अमेरिका पर, तो तेरह इसके स्टेट थे जिन पे इन्होंने क्या किया था, अपना अधिकार हासिल किया था। तो इसी वजह से इसको हम बोलते हैं इंग्लैंड के तेरह उपनिवेश, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर तो आए स्पेन वाले, फिर आए फ्रांस वाले और फिर आए इंग्लैंड वाले। इस तरीके से यहाँ पर अमेरिका में जितने भी लोग बसे वो बाहर के लोग थे, और साथ में अगर जो भी अमेरिका के मूल निवासी थे उनको यहाँ पर रेड इंडियन कहा, यानी कि अमेरिका में पहले से जो रहने वाले लोग थे उनको तो इन्होंने क्या कहा, रेड इंडियन कहा, और जो बाकी बाहर से आए थे इनको अलग अलग नामों से जाना, जैसे स्पेनिश है, फ्रांसीस है और इंग्लैंड के तेरह उपनिवेश हो गए। अब हम यहाँ पर देखते हैं अमेरिका की क्रांति। यहाँ पर आपको दो टर्मिनोलॉजी यहाँ पर देखने को मिलेगी। सबसे पहले तो अमेरिका की क्रांति और दूसरा है अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम। अब ये दोनों क्या चीज़ है, अलग अलग है ये। सबसे पहले अमेरिका की क्रांति देखें तो सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ तिरासी तक ये क्रांति मानी जाती है अमेरिका की। लेकिन जो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम है ये कब से कब तक है, सत्रह सौ पिछहत्तर से सत्रह सौ तिरासी के बीच में संग्राम लड़ा गया। अब जो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम है ये क्रांति का ही एक हिस्सा माना जाता है, ठीक है। तो अमेरिका की क्रांति का एक हिस्सा है ये अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो दो पक्षों में यहाँ पर अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई लड़ी गई थी, एक तो था अमेरिका और दूसरा था अंग्रेज। अंग्रेज यानी कि आप बोलेंगे इनको ब्रिटिश लोग, इंग्लैंड के। अमेरिका के जो लोग थे उनको यहाँ पर राष्ट्रवादी बोला गया और इनका साथ दिया था यहाँ पर फ्रांस ने। अब मैं बताऊंगा इससे थोड़ी देर बाद कि फ्रांस ने इनका साथ क्यों दिया था अमेरिका का साथ, ठीक है। लेकिन अभी इतना समझ लो कि फ्रांस ने अमेरिका का साथ दिया था। दूसरे लोग थे यहाँ पर अंग्रेज, और अंग्रेज़ों का साथ दिया था यहाँ पर वफादार लोगों ने। वफादार वो लोग थे जो कि विदेशों से आए हुए थे, स्पेन के थे, पुर्तगाल के थे और यहाँ पर इंग्लैंड के जो निवासी अमेरिका में रह रहे थे, यानी कि जो मूल रेड इंडियन थे उन वो नहीं, जो अमेरिका में तो रह रहे थे लेकिन इंग्लैंड का साथ दे रहे थे, उनको बोलते हैं वफादार, या फिर इनको इंग्लिश में बोला जाता है लॉयलिस्ट, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या हुआ, लड़ाई हुई और लास्ट में देखा गया कि सत्रह सौ तिरासी के आसपास में यहाँ पर अमेरिका ने इस स्वतंत्रता संग्राम को जीत लिया था और इस तरीके से यहाँ पर ही अमेरिका क्या हो गया था, स्वतंत्र हो गया था। यहाँ पर हम देखेंगे अमेरिका में ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव सोलहवीं सदी में जेम्स प्रथम के शासनकाल में डाली गई। तो जिस समय यहाँ पर इंग्लैंड ने यहाँ पर अपना शासन करना शुरू किया, उस समय जो इंग्लैंड का यहाँ पर राजा था उसका नाम है जेम्स प्रथम। ये आपको ध्यान में रखना है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से कि जिस समय यहाँ पर इंग्लैंड ने अपना आधिपत्य जमाना शुरू किया अमेरिका में, उस समय इंग्लैंड का शासक कौन था, तो आप बोलेंगे जेम्स प्रथम।
अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता 4 जुलाई 1776 को मिली। ये देखने वाली बात है कि जो स्वतंत्रता संग्राम लड़ा गया वो तो 75 से तिरासी के बीच में है, लेकिन स्वतंत्रता कैसे मिल गई ये छिहत्तर में, क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम तो तिरासी को ख़त्म हुआ था, सत्रह सौ तिरासी को। तो इसका एक ये यहाँ पर मतलब है कि ये जो स्वतंत्रता मिली है इस समय अंग्रेज़ों ने यहाँ पर अमेरिका वालों ने क्या किया, जो अमेरिका के औपनिवेशिक राज्य थे तेरह, उन लोगों ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया था यहाँ पर। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ये चार जुलाई को स्वतंत्रता पूर्ण तरीके से इन्होंने अपने को घोषित किया था इस समय कि हम एक स्वतंत्र देश बन चुके हैं, लेकिन इस समय स्वतंत्रता का संग्राम चल रहा था जो कि ख़त्म हुआ आपका सत्रह सौ तिरासी के बीच में। डेट याद रख लेना क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पूर्ण स्वतंत्रता अमेरिका को कब मिली, तो आप बोलेंगे सत्रह सौ छिहत्तर चार जुलाई को। इस स्वतंत्रता संग्राम के यहाँ पर हम कारण देख लेते हैं, कारण क्या है। तो सबसे पहला जो कारण माना जाता है वो है सप्तवर्षीय युद्ध, और दूसरा कारण है तात्कालिक कारण। इसके अलावा भी अन्य कारण हैं जो कि हम देख सकते हैं, लेकिन वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन कम पूछे जाएंगे। तो मैंने वही टॉपिक आपको लिया है जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो हम ही हम उसी को डिस्कस करेंगे। अदरवाइज़ ये टॉपिक इतना बड़ा है कि इसको दो तीन क्लास में भी कंप्लीट किया जा सकता है, बट हम ऐसा नहीं करेंगे, एक ही वीडियो में यहाँ पर इस पूरे अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को ख़त्म करने वाले हैं। तो सप्तवर्षीय युद्ध चला था यहाँ पर सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच में, जो कि है इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पर अमेरिका में इंग्लैंड, फ्रांस और स्पेनिश जो लोग थे वो रहने लगे थे, ये लोग अपना शासन करने लगे थे, यहाँ से व्यापार करने लगे थे, क्योंकि समुद्र का रास्ता यहाँ से नज़दीक था, तो इस वजह से ये लोग क्या करते थे, व्यापार के लिए आसानी होती थी अमेरिका से करने के लिए। तो अमेरिका में सबसे ज़्यादा आप देखेंगे कि कॉटन का यहाँ पर प्रोडक्शन किया जाता था उस समय पर। कॉटन मीन्स कपास का, तो कपास के लिए यहाँ पर ये जाना जाता था अमेरिका। और यहाँ से ये क्या करते थे, कच्चे माल को अमेरिका से ले जाते थे और इंग्लैंड में क्या करते थे, उसको निर्माण करते थे, दोबारा यहाँ पर से आके अमेरिका में बेच देते थे। इस तरीके से क्या करते थे, अपना व्यापार करते थे। अब इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में लड़ाई शुरू हुई, क्योंकि दोनों ही देश यहाँ पर क्या हुए, यहाँ पर अपना शासन चलाना चाहते थे अमेरिका में। इंग्लैंड भी अपना दबदबा बनाना चाहता था, फ्रांस भी। तो इसी वजह से इन दोनों के बीच में क्या हुआ, एक सात वर्ष का युद्ध हुआ, जो कि है सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच में। इसमें इंग्लैंड क्या हुआ, जीत गया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ये फ्रांस हार गया था, तो इसी वजह से इसने अपना बदला लेने के लिए अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में जो पार्टिसिपेट किया सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तिरासी के बीच में, क्या किया, अमेरिका का इन्होंने साथ दिया फ्रांस ने। लेकिन क्या हुआ, साथ इस वजह से दिया, ये सोचते थे कि अगर इंग्लैंड हार जाएगा तो हम कब्जा कर लेंगे अमेरिका पर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अमेरिका ने पूर्ण स्वतंत्रता हासिल कर ली थी और उसी समय फिर फ्रांस में भी क्या चल रहा था, अपना यहाँ पर क्रांति चल रही थी, तो इस वजह से फ्रांस फिर इस पर ध्यान नहीं दे पाया, वो अपनी क्रांति पर ध्यान देने लगा था। तो इस वजह से यहाँ पर अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता मिली और यहाँ से अंग्रेज और फ्रांस दोनों का यहाँ पर से समापन हो गया था। जो दूसरा तात्कालिक कारण है, तात्कालिक कारण का मतलब होता है कि उस समय ऐसी कौन सी घटना जो कि सबसे प्रमुख घटना थी जो कि संग्राम का कारण बनी। जैसे कि आप भारत में देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अब वैसे भारत में अगर आप देखेंगे अंग्रेज़ों ने शासन तो पहले से कर लिया था सोलह सौ ईस्वी से, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन यहाँ पर हुआ था, लेकिन भारतीय लोग पहले से ही यहाँ पर इसका जो तात्कालिक कारण माना वो अठारह सौ सत्तावन में माना। क्यों? क्योंकि इस समय यहाँ पर आपने देखा होगा कारतूस जो कि चर्बी युक्त कारतूस था उसको प्रयोग करने से यहाँ पर भारतीयों ने मना कर दिया था। तो मंगल पांडे के नेतृत्व में यहाँ पर क्या किया गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति लड़ी गई। ये ये क्या था, इंडिया का स्वतंत्रता का एक तात्कालिक कारण था जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी। उसी तरीके से यहाँ पर जो अमेरिका में तात्कालिक कारण माना गया उसको बोलते हैं बोस्टन की चाय पार्टी। ठीक है, बोस्टन की चाय पार्टी आपको क्या क्या करना है, याद करना है, जो कि है तात्कालिक कारण अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम का। ये बोस्टन क्या है, ये बोस्टन है बंदरगाह, एक बंदरगाह है जो कि बोस्टन नाम से है। इस बंदरगाह पे क्या होता है, जो जहाज़ होते हैं ट्रेड के लिए, व्यापार के लिए, वो क्या करते हैं, लोड और अनलोड किए जाते हैं यहाँ पर। तो क्या किया गया इस बोस्टन पर, इस बोस्टन बंदरगाह पर सबसे पहले तो इसकी डेट देख लो, 16 दिसंबर 1773 की बात है। और इसका जो नेतृत्व क्या था वो सैमुअल एडम्स ने किया था। तो सैमुअल एडम्स और उसके साथियों ने क्या किया, यहाँ पर एक चाय की क्या थी, चाय का जहाज़ था, उस जहाज़ को अंग्रेज यहाँ पर क्या कर रहे थे, ब्रिटिश लोग ले जा रहे थे। तो इन लोगों ने क्या किया, बोस्टन बंदरगाह पर गए और जहाज़ पर चढ़ गए। और जहाज़ पर चढ़ने के बाद जितनी भी वहाँ पर चाय की पेटियाँ थी उनको क्या कर दिया इन्होंने, समुद्र में डाल दिया। तो इस वजह से इसको बोलते हैं चाय की बोस्टन पार्टी। और यहीं से जो माना जाता है वो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ माना जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के नायक हैं उनको हम जॉर्ज वाशिंगटन के नाम से जानते हैं, जिन्होंने यहाँ पर अपना महत्वपूर्ण योगदान अमेरिका को स्वतंत्रता दिलाने में किया था। बाद में ये जब अमेरिका स्वतंत्र हो गया था तो ये अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति भी बन गए थे जॉर्ज वाशिंगटन। तो अमेरिका के अगर प्रथम राष्ट्रपति आपसे पूछेगा तो आप बोलेंगे जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। फिर हम देखते हैं यहाँ पर अमेरिका के स्वतंत्रता के बाद यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो इनका मुख्य नारा था वो क्या था, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। यानी कि इस समय अंग्रेज यहाँ पर अपना शासन कर रहे थे तो अंग्रेज़ों का क्या था, यहाँ पर प्रतिनिधित्व सबसे ज़्यादा था। ये क्या करते थे, अमेरिका का कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं था जो कि इनका शासन में प्रतिनिधित्व कर रहा होगा, रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पर अमेरिका का बिल्कुल भी नहीं था।
तो इन लोगों का ये कहना था कि अगर हमारा प्रतिनिधित्व नहीं होगा तो हम टैक्स भी नहीं देंगे कोई भी। तो यही इन्होंने अपना क्या किया, नारा बनाया जो कि है प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा आई होप। फिर यहाँ पर आप देखेंगे सत्रह सौ इक्यासी की बात है। यहाँ पर एक सेनापति है, ब्रिटेन का सेनापति, वो उसका नाम है लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया, यहाँ पर आत्मसमर्पण कर दिया ये तेरह उपनिवेशों के सामने, यानी कि इसने क्या कर दिया, घुटने टेक दिए और इसने हार मान ली अपनी, जो अमेरिका अमेरिका के तेरह उपनिवेश थे उनके सामने। फिर यहाँ पर अगला एक समझौता होता है जिसको हम पेरिस का समझौता कहते हैं। तो पेरिस की संधि नाम से यहाँ पर एक संधि की गई अमेरिका और ब्रिटेन के बीच में। तो सा, सात दिसंबर सितंबर सत्रह सौ तिरासी को ये संधि की गई। इस संधि के तहत ये हुआ कि जो अमेरिका के तेरह उपनिवेश थे जो कि अमेरिका में शासन कर रहे थे ब्रिटेन के, उनको क्या कर दिया गया, स्वतंत्रता दिया गया और ये बोला गया कि आज से ये स्वतंत्र राज्य हैं। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हुआ, फिर यहाँ पर अमेरिका का निर्माण हुआ, यानी कि USA United Nation of America का यहाँ पर निर्माण हो गया। तो यहाँ पर आपने ये ध्यान में रखना है कि जो पेरिस की संधि है इसके तहत यहाँ पर अमेरिका को स्वतंत्रता मिली। ठीक है, जो कि है सात सितंबर सत्रह सौ तिरासी को। फिर यहाँ पर हम देखते हैं पिचासी छियासी के बाद यहाँ पर आप यूएसए को सत्रह सौ नवासी में यहाँ पर इन्होंने क्या किया, अपना संविधान लिखा। पहला ऐसा संविधान है जो कि लिखित संविधान माना जाता है संसार का, जो कि अमेरिका का है। इस संविधान की अन्य खासियत भी है, वो भी देख लेते हैं हम यहाँ पर। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका में हुई। दूसरी बात, आधुनिक गणतंत्र की जननी भी कहा जाता है अमेरिका को, क्योंकि सबसे पहले आज़ाद हुआ और इसने अपना संविधान रचा, तो इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, आधुनिक गणतंत्र की जननी कहा जाता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की, यहाँ पर जो भी धर्म थे उनको सब बराबर माना जाता था, इक्वलिटी की यहाँ पर भावनाएं थी, तो इसी वजह से इसको धर्मनिरपेक्ष राज्य का सबसे पहले यहाँ पर स्थापना मानी जाती है। उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे समानता और उसके मौलिक अधिकारों की यहाँ पर घोषणा की गई। संविधान में यहाँ पर समानता की बात और मौलिक अधिकारों की बात सर्वप्रथम अमेरिका के संविधान में लिखी गई, तो इसी वजह से अमेरिका का संविधान सबसे अच्छा माना जाता है, जो कि सर्वप्रथम लिखित संविधान है एक, जो कि कब लागू किया, सत्रह सौ नवासी में। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि जो भारत का संविधान है वो कब लागू किया गया। ठीक है, कुछ और भी तथ्य देख लेते हैं जो कि अमेरिका से आपको क्या आ सकते हैं, जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम इस तरीके से पूरा हो गया है यहाँ पर। कुछ अन्य तथ्य में आप देखेंगे जो अब्राहम लिंकन थे, अमेरिका के राष्ट्रपति बने अठारह सौ साठ में। इस समय क्या चल रहा था, यहाँ पर गृह युद्ध चल रहा था। जब अब्राहम लिंकन यहाँ पर राष्ट्रपति बने तो अमेरिका में गृह युद्ध चल रहा था और दास प्रथा का यहाँ पर विरोध चल रहा था। तो गृह युद्ध का कारण ही था दास प्रथा का अंत करना। तो अठारह सौ इकसठ से अठारह सौ पैंसठ के बीच में ये गृह युद्ध लड़ा गया यहाँ पर। इस समय क्या किया, अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का उन्मूलन कर दिया, यानी कि दास प्रथा को इन्होंने क्या किया, खत्म कर दिया। तो 1 जनवरी अठारह को इन्होंने दास प्रथा का अंत यहाँ पर से कर दिया था। फिर आप देखेंगे यहाँ पर 4 मार्च की बात है, जब अठारह सौ पैंसठ में एक व्यक्ति थे जिनका नाम है जॉन विल्किज बूथ, इन्होंने क्या किया यहाँ पर अब्राहम लिंकन की यहाँ पर हत्या कर दी, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर अमेरिका के बारे में हमने देखा। फिर आपको एक स्टेटमेंट देखने को मिलता है, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है, यही एक लोकतंत्र है। ये बात किसने कही थी? अब्राहम लिंकन ने, जो कि आपको पता होगी। तो इस तरीके से हमारा ये संविधान अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम पूरा हुआ। तो thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर करना। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं फ्रांस की क्रांति को लेकर। Thank you.